सो हेलो दोस्तों, आज हम लोग बनाने वाले हैं फूलगोभी का पराठा। तो गोभी के पराठा बनाने के लिए मैंने यहाँ एक गोभी लिया है। गोभी को अलग-अलग भाग में निकाल लिया है। तो गोभी को मैं कद्दूकस कर लेती हूँ। तो मैं गोभी को कद्दूकस कर लिया है। यहाँ मैं मिर्च, लहसुन, अदरक लिया है, इसको मैं कूट लूँगी। तो मेरा कुटा चुका है। यहाँ मैं कढ़ाई को गैस पर रख दिया है। गैस को ऑन कर रही हूँ हाई फ्लेम पर। मैं इसमें तेल डाल रही हूँ सरसों का। तेल गरम होने दे। तो मेरा तेल गरम हो चुका है। तो मैं कद्दूकस किया हुआ गोभी डाल देती हूँ। मैं यहाँ मीडियम फ्लेम पर 12 मिनट इसको भूनूंगी। चलाते रहें बीच-बीच में ताकि जले ना बराबर से। दोस्तों, जब आपका इस स्टेज पर आ जाए तो इसमें नमक, हल्दी को डाल दीजिए। मैं यहाँ डेढ़ चम्मच नमक डाल रही हूँ, आधा चम्मच हल्दी डाल रही हूँ। यहाँ मैं अजवाइन, मंगरेला और कुटा हुआ लहसुन, अदरक और मिर्च का डाल देती हूँ। अब इसको मिला के अच्छे से भूनें। मेरा 12 मिनट हो चुका है और मेरा बन चुका है। तो मैं इसको अब निकाल लेती हूँ एक थाली में। अब मैं आटा तैयार कर लूँगी। तो मैं यहाँ एक कटोरी आटा लिया है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मैं इसको सान लूँगी। जिस तरह आप नॉर्मल रोटी का आटा सानते हैं उसी तरह आप आटा सानें। तो मेरा आटा सना चुका है। मैं इसको पाँच मिनट तक ले रेस्ट होने दूँगी। पाँच मिनट हो चुका है। मैं इसको अब लोइया काट लेती हूँ। मैं एक बाउल उठाई हूँ, उसको गोल करके परथन लगा के खोल कर लेती हूँ। तो मैंने खोल बना लिया है, तो मैं इसमें भर लेती हूँ। ज़्यादा ना भरे, जो अटे वही भरी भरिए, न तो फट सकता है।
अब मैं सब में स्टफिंग भर के बेल लूँगी। तो मैं परथन लगा के बेल लेती हूँ। देखिए इस तरह बना के बेल लीजिए, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा। इसी तरह से मैं सारे बेल लूँगी। तो सारे मैं बेल ली। यहाँ मैंने तावा लिया है, गैस को ऑन कर रही हूँ हाई फ्लेम पर। तावा के अच्छे से गर्म होने दें। तो मेरा तावा गर्म हो चुका है, तो मैं गोभी के पराठा के इस पर डाल देती हूँ। तो अच्छे से एक साइड से पकने दें। तो मैं इसको पलट देती हूँ। देखिए मेरा थोड़ा-थोड़ा पक चुका है, तो मैं एक साइड से तेल लगा देती हूँ। तो मैं वापस पलट देती हूँ। अब मैं इस साइड में भी तेल लगा देती हूँ। अच्छे से उलट पलट करके घुमा घुमा के पका लें। तो देखिए दोस्तों, मेरा गोभी का पराठा बनके तैयार है। तो इसी तरह मैं सारे पराठे बना के तैयार कर लूँगी। देखिए मैंने सारे पराठे बना लिए। बहुत ही जल्दी मेरा टेस्टी नाश्ता बनके तैयार है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।